नमस्कार दोस्तों, भक्त भोले नाथ को प्रसंद करने के लिए बहुत सारी अलग-अलग चीजें अर्पित करते हैं, शिव पुराण में भी शिव जी को फूल पत्तियां चढ़ाने का विशेश महतु बताया गया है, शिव लिंग पर शमी के पत्ते चढ़ाने से सभी ग्रह दोश दूर हो सकते हैं, यह उपाए रोज या हर सुमवार को किया जा सकता है, उद्दम माना गया है, क्योंकि शिव लिंग पर शमी के पत्ते चढ़ाने का विशेश महतु बताया गया है, और कहा गया है कि शमी के पत्ते के अलावा अगर आपको शमी के पुष्प जो की ब अनों कामना तुरंद ही भगवान भोलेना सुन लेते हैं, शमी के पत्ते भगवान गणेश जी को भी हर बुद्वार को चढ़ाना चाहिए, शमी के पत्ते से दुर्वा से भगवान गणेश का अभिशेक करना चाहिए, मानेता है कि शमी में शिव का वास होता है, तो शमी क पत्ते और शमी के फूल में भगवान शंकर को ही माना गया है भगवान शंकर को शमी के फूल और शमी के पत्ते जरूर अरपित करने चाहिए बेलपत्र भी जरूर अरपित करने चाहिए और माना गया है कि सो बेलपत्र के बराबर एक शमी का पत्ता होता है अगर आप शिमलिम का फूल कहीं से मिल जाए तो आप प्रदोश के दिन शमी का फूल जरूर अर्पित करें और हर सोमवार को आप शमी का फूल अर्पित कर सकते हैं अगर आपके पास फूल सोमवार को नहीं मिल रहा है किसी और दिन मिलता है तो आप उस फूल को समाल कर रखें सूख जाए तो शमी के पत्थे चड़ाने से सोभागे और वर्दान मिलता है और धन की भी प्राप्ति होती है इसके लिए रोज सुबा नहा कर किसी भी शिव मंदिर में जाएं या फिर आप घर में ही भगवान शिव की पूजा आरादना करें तामबे के लोटे में गंगा जल या कोई भी प शमी पत्र जनेववा मिठाई अंत में शमी के पत्ते चड़ाएं और फूल में अगर मिल जाएं तो फूल भी आप अर्पित करें प्रदोश वरत की भी पूजा डाली हुई है हर एक तीज तेवार की पूजा पार्ट में अपने चरप डाली हुई है शमी के फूल इस तरीक वीडियो पर कमेंट करके पूछ सकते हैं मैं अलग से डिटेल में वीडियो बना दूंगी अगर किसी चीज़ का आपको चाहिए तो अगर आप लोग कोई जानकारी चाहते हैं तो मुझे कमेंट वोक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा ये वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक किजे कमेंट किजे और आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरू करके जाएगा पूजा पार्ट कथा कहानी से रिलेटेड हर एक वीडियो मेरे चैनल पर मिलेगा मिलते हैं अगले वीडियो में ओम नमस्शिवाए